हेलो स्टूडेंट्स, I hope आप सभी बढ़िया होंगे। CUET UG के जो स्टूडेंट हैं, फेज टू में जिनका एग्जाम है, उनके लिए बहुत बड़ी खबर है स्टूडेंट्स। चार तारीख को जिनका एग्जाम था, जिन्होंने एग्जाम दे दिया या फिर जिनका एग्जाम कैंसिल हुआ, जिनका आज पाँच तारीख को एग्जाम था, काफ़ी स्टूडेंट का पाँच तारीख वाला एग्जाम भी कैंसिल हो गया। कल छः तारीख है, कल भी ऐसा कई लोगों के साथ होगा स्टूडेंट्स। और आज पूरा इसमें चर्चा करने वाले हैं सात तारीख, आठ तारीख, यानी कि जितना भी फेज टू का आपका भी एग्जाम बचा है, जितने सीयूईटी कैंडिडेट हैं सबके लिए बात करेंगे और आपको उस बड़ी खबर को दिखाएंगे, ऑफिशियली जो न्यूज है उसको भी दिखाएंगे, लेकिन साथ में चर्चा करेंगे कि यहां पर क्या चीजें आपके साथ होंगी। अब स्टूडेंट अगर हम बात करें जिन कैंडिडेट का एग्जाम जो है कैंसिल हुआ, जैसे कि आज बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके साथ ये हुआ कि उनका एग्जाम सेंटर पर गए, एग्जाम कैंसिल हो गया, लेकिन ऐसे भी कुछ स्टूडेंट थे जिनका एग्जाम हुआ, साथ में कुछ कैंडिडेट ऐसे भी थे जो एग्जाम हॉल में बैठे पूरा एग्जाम हो गया, लास्ट के दो मिनट, चार मिनट, पाँच मिनट या फिर यूं कहें कि एक घंटे भी बचे थे और उनका क्या हुआ कि उनका सिस्टम फिर काम करना बंद कर दिया, यानी कि उनको लास्ट सबमिशन का जो ऑप्शन आता है, लास्ट में जो सबमिट ऑप्शन आता है, वो चीज़ नहीं हुई उनके साथ और दो घंटे में उनका एग्जाम खत्म हो गया, या फिर यूं कहें कि दो मिनट पहले हो गया, सर्वर एरर हो गया, कुछ भी हो गया। उसी बारे में आज चर्चा करेंगे और साथ में आपको बताएंगे कि इस पर एनटीए ने क्या बोला है कि क्या चीजें अब होंगी स्टूडेंट्स, इसके बारे में हम आपको बताएंगे स्टूडेंट्स। चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं उन कैंडिडेट का जिनका एग्जाम कैंसिल हुआ है आज तक, यानी कि पांच तारीख तक जिनका एग्जाम कैंसिल हुआ और कल भी जिनका कैंसिल होगा, पहले उनकी हम लोग बात करते हैं। उनके लिए एनटीए ने बोला है कि जिनका भी एग्जाम कैंसिल हुआ है वो सिस्टम की एरर की वजह से, सेंटर की वजह से, या फिर यूं कहें कि किसी और कारण से जो भी एनटीए का टेक्निकल इशू था, उनका एग्जाम स्टूडेंट्स उनको भी बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं, उनका एग्जाम RESCHEDULE होगा। ये आपके लिए बहुत अच्छी खबर है यूं कहें तो। और ये आपको बिल्कुल एकदम परेशान नहीं होना है किसी चीज़ से कि मेरा एग्जाम अगर अगर कैंसिल हो गया। मैं जानता हूं कि आप लोगों को काफ़ी परेशानियां हुई, आप लोग डेढ़ सौ किलोमीटर, दो सौ किलोमीटर, तीन सौ किलोमीटर तक आप लोग ट्रेवल करके यहाँ पर एग्जाम देने के लिए गए, बस, ट्रेन या फिर किसी भी साधन से, उसको मैं जान रहा हूं स्टूडेंट्स, काफ़ी समस्याएं हो रही हैं और कुछ लोगों के साथ ये भी होता है कि फाइनेंशियल कंडीशन उतनी अच्छी नहीं होती है, फिर भी उनको एग्जाम देने जाना पड़ता है और लास्ट में एग्जाम कैंसिल होता है तो बहुत ज़्यादा दुख होता है। और साथ में आपकी तीन महीने की प्रिपरेशन भी यहाँ पर क्या होती है, कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हो जाती है स्टूडेंट्स। तो उनको बिल्कुल चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। अभी मैं आपको पूरी खबर दिखाऊंगा कि एनटीए ने इसके लिए क्या बोला है स्टूडेंट्स। अब बात करते हैं इसके बाद जो दूसरे कैंडिडेट हैं जिनका एग्जाम अभी मान लीजिए कि सात तारीख को है और उनका admit card नहीं आया है, आठ तारीख को है उनका admit card नहीं आया, जो भी अभी कैंडिडेट बचे हुए हैं जिनका एग्जाम अभी फ्यूचर में है, छह तारीख तक वालों का admit card आ गया है, admit card डाउनलोड करेंगे और अपने एग्जाम सेंटर पर जाएंगे। एग्जाम अगर कैंसिल हो रहा है तो उनका एग्जाम RESCHEDULE होगा, उनका एग्जाम होगा दस तारीख के बाद, बारह, तेरह, चौदह में। ये चीजें आपको कंफर्म हो गई होंगी। लेकिन बात आती है उन कैंडिडेट की जिनका एग्जाम अभी है मतलब सात तारीख वालों का admit card कब आएगा, आठ तारीख वालों का admit card क्या आएगा और उनके साथ क्या हो सकता है। स्टूडेंट यहाँ पर एनटीए ने बोला है कि जिन कैंडिडेट को उनकी जो फर्स्ट चॉइस सिटी है, जो उनके एग्जाम सेंटर की पहली चॉइस है, यदि वो कंफर्म नहीं होती है, वो स्टूडेंट अगर उनको नहीं मिलती है, मतलब जैसे कि मान लीजिए कि आपने चार पांच जो भी आपके ऑप्शन थे वहां पर कि आप चूज करें कि आप कौन सी सिटी में अपना एग्जाम देना चाहते हैं, अगर उसमें से आपकी पहली जो चॉइस सिटी है वो यदि कंफर्म नहीं होती है, वो आपको नहीं मिलती है स्टूडेंट, तो आपका admit card नहीं आएगा। ये चीज आपको जानना होगा। सात तारीख के जो भी कैंडिडेट हैं उनको समझना होगा कि उनका admit card जो है वो आज आ जाएगा, लेकिन उन्हीं कैंडिडेट का एग्जाम आएगा जिनकी पहली सिटी का जो, जो है अलॉट हो गई है, जिनकी पहली एग्जाम सेंटर सिटी जो उन्होंने फिल किया था वो जिनको मिला है उन्हीं का admit card आ जाएगा, बाकी इसके अलावा किसी का admit card नहीं आएगा। और यही चीज आठ तारीख के कैंडिडेट के साथ भी हो सकती है, नौ तारीख के कैंडिडेट के भी साथ हो सकती है, दस तारीख के, मतलब ये चीजें होंगी कि आपको जैसे कि अब काफी लोगों के पास ये था कि RESCHEDULE बहुत ज्यादा लोग RESCHEDULE कर रहे थे एग्जाम को, इसीलिए मुझे लगता है कि एनटीए ने निर्णय लिया कि जिनकी पहली चॉइस नहीं कंफर्म हो रही है उनको जो है admit card ना दिया जाए और उनका एग्जाम दस तारीख के बाद कराया जाए। ये चीज आपको समझना होगा। लेकिन फिर भी आप लोग admit card जरूर डाउनलोड करें, बिना admit card डाउनलोड किए इस चीज पर अंतिम निर्णय वही है कि admit card डाउनलोड हो रहा है, उस वो अगर शो हो जा रहा है आपका सात तारीख के लिए, आज शाम तक आ जाएगा, तभी आप लोग इस खबर पर विश्वास करें। वैसे ये खबर हंड्रेड परसेंट श्योर है। चलिए मैं आपको स्क्रीन पर दिखा देता हूं कि ऑफिशियल न्यूज़ क्या है, उसकी मैं आपको स्क्रीनशॉट आपको दिखा देता हूं। स्टूडेंट्स ये हैं टाइम्स ऑफ इंडिया के जर्नलिस्ट हैं मानस प्रतिम गोहेन, इनकी प्रोफाइल मैं आपको कई बार दिखा चुका हूं। ये जो है सीयूईटी के जितने भी पॉइंट होते हैं सब कुछ कवर करते हैं, यानी कि टाइम्स ऑफ इंडिया के एजुकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से जितनी खबरें होती हैं यही पोस्ट करते हैं स्टूडेंट्स। ये प्रोफाइल आपको ट्विटर पर मिल जाएगी, लेकिन चलिए उससे पहले मैं आपको चीज़ों को समझा देता हूँ, आप अकेले थोड़ा सा कम समझ पाएँ। देखिए यहाँ पर क्या है कि पहले उन कैंडिडेट के लिए है जिन्होंने टेक्निकल इशू फेस किया है या फिर भविष्य में फेस करेंगे एनटीए की वजह से। स्टूडेंट्स उनका क्या होगा कि उनका जो एग्जाम है यहाँ पर दिया गया है कि यहाँ पर NTA to reschedule exam of centres where candidate faced technical issue, मतलब जिन कैंडिडेट का एग्जाम नहीं हो पाया है किसी भी टेक्निकल इशू की वजह से, उनका एग्जाम होगा फ्यूचर में, उनका एग्जाम RESCHEDULE होगा बारह, तेरह, चौदह या फिर उसके बाद भी अगर ज़रूरत पड़ती है तो उसके बाद भी डेट बढ़ाई जाएगी और उनका एग्जाम होगा, उनको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ये तो हो गया पहला डाउट क्लियर, जिन स्टूडेंट का एग्जाम कैंसिल हो गया स्टूडेंट्स, ठीक है, या फिर होगा कैंसिल अभी आगे चल के। अब बात करते हैं उन कैंडिडेट की स्टूडेंट्स जिनका एग्जाम जो है कि सात तारीख को है और admit card के लिए वो लोग वेट कर रहे हैं स्टूडेंट्स। यहां पर देखिए कि CUET phase 2, ये सारी चीजें आप देखा करिए हर चीज अच्छे से। For those candidates scheduled to take the test on August seventh, मतलब जिनका भी एग्जाम यहाँ पर 7 अगस्त को है, NTA will issue admit cards only to those whom it can accommodate in first choice city. मतलब जिन कैंडिडेट की पहली चॉइस ऑफ सिटी जो है कंफर्म हो गई है उन्हीं का एडमिट कार्ड आज शाम तक आ जाएगा, ठीक है। उनका एडमिट कार्ड 7 तारीख के कैंडिडेट का एग्जाम आ जाएगा टुडे, ये एडमिट कार्ड आपका आज आ जाएगा। ये चीज़ एकदम अच्छे से समझ लो सब लोग, ठीक है स्टूडेंट्स। उम्मीद करते हैं यहाँ तक चीज़ें तो आप समझ गए होंगे, लेकिन अब बात आती है कि जिन कैंडिडेट का एग्जाम 8 तारीख को है, तो 8 तारीख, 9 तारीख, 10 तारीख, ये कैंडिडेट बिल्कुल अभी परेशान ना हो, उनके लिए जो भी डिसीजन होगा वो आएगा और मैं आपको सारी अपडेट देता रहूँगा। लेकिन आपको ये फर्स्ट चॉइस ऑफ सिटी को समझना होगा कि जिनकी पहली चॉइस ऑफ सिटी कंफर्म हुई है उन्हीं का एग्जाम, उन्हीं का एडमिट कार्ड आ जाएगा स्टूडेंट्स, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपके सारे डाउट मैं क्लियर कर पा रहा हूं। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye, love you all, नमस्कार, थैंक यू।